हेलो एवरीवन, आई होप आप सब ठीक होंगे। आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं हमने चैप्टर नंबर एट्थ जो कंपेयरिंग और क्वांटिटीज़ होने वाला है। तो सबसे पहले मैं आपको बता देता हूँ इस चैप्टर में क्या हमने डिस्कस करना है, क्या करना है क्वेश्चन। तो देखो, कंपेयरिंग एंड क्वांटिटीज़ का मतलब होता है जब हम किसी दो क्वांटिटीज़ को आपस में कंपेयर करते हैं तो उनको कंपेयरिंग ऑफ क्वांटिटीज़ बोलते हैं, ठीक है ना। जैसे आप पैसे को रुपए में कन्वर्ट करते हो, ठीक है ना, या कंपेयर करते हो, जैसे convert comparing in rupees into पैसे, ठीक है ना, या आप कंपेयर करते हो जैसे किलोमीटर इनटू अ मीटर, ठीक है ना। तो देखेंगे ऐसे ही हमारे पास यहाँ पे कुछ क्वेश्चन होंगे जिनमें हमें रेशो वगैरह निकालनी होती है। तो देखो यहाँ पे हमारा सबसे पहले एक्सरसाइज 8.1 का एक क्वेश्चन है जिसमें हमें बताना है find the ratio of the following. मतलब हमें कुछ क्वेश्चन दिया होगा, उसके हिसाब से हमें क्या निकालना है, उसका रेशो निकालना है। तो यहाँ पे ध्यान से देखना, सबसे पहला क्वेश्चन है, फर्स्ट क्वेश्चन का ए पार्ट है, speed of a cycle 15 kilometre per hour to the speed of scooter 30 kilometre per hour. देखो अब यहाँ पे हमने क्या करना है, इनका हमें क्या निकालना है, हमें निकालना है इनका रेशो, ठीक है ना। तो सबसे पहले रेशो निकालने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, मैं आपको बता देता हूँ। सबसे पहले आपने लिखना है स्पीड ऑफ साइकिल। देखो आप लिख लो स्पीड ऑफ साइकिल कितना गिवन है, तो मैं लिखता हूँ, सॉल्यूशन लिखता हूँ, सॉल्यूशन हो जाएगा हमारा। सबसे पहले देखो स्पीड ऑफ साइकिल कितना गिवन है, अब लिखेंगे स्पीड ऑफ साइकिल, ये मेरे पास कितना, ये लिख लेता हूँ मैं 15 किलोमीटर पर आवर, ठीक है ना। ये हमारे पास स्पीड गिवन है, किसकी, साइकिल की। अब एक स्पीड हमारे पास और गिवन है, speed of scooter, speed of scooter, ये कितनी स्पीड है हमारे पास, ध्यान से देखना इसको, 30 kilometre per hour, 30 kilometre per hour, ठीक है ना। हमने देखो दोनों स्पीड लिख ली है, स्पीड ऑफ साइकिल और स्पीड ऑफ स्कूटर। अब इनकी बात होती है, हमने इसका निकालना है रेशो, ठीक है ना। तो रेशो निकालने के लिए क्या करना है, आपने लिखना है रेशो, रेशो हमारा किसके बराबर आ जाएगा, आ, सबसे पहले हमारा क्या था, स्पीड ऑफ स्कूटर, तो हम ऊपर लिखेंगे speed of, speed of scooter, speed of scooter upon में क्या आ जाएगा इसके, speed of, sorry speed of scooter नहीं आएगा, स्पीड ऑफ साइकिल आएगा सबसे ऊपर ना। तो यहाँ एक मिनट मैं इसको रब कर देता हूँ, देखना ध्यान से, इसको रब कर देते हैं, यहाँ पे आएगा स्पीड ऑफ साइकिल, क्योंकि हमारा सबसे पहले साइकिल का स्पीड गिवन था। तो स्पीड ऑफ साइकिल लिखना है आपने, ठीक है ना। और नीचे हमारा क्या आएगा, speed of scooter, speed of scooter, ठीक है ना।
ये लिख लिया। अब देखो हमारे पास स्पीड था कितना, स्पीड हमारे पास था, ध्यान से देखना, स्कू साइकिल की स्पीड थी हमारी फिफ्टीन और आ, बात करें इसकी आ, क्या नाम इसका स्कूटर का, तो ये हमारे पास क्या थी थर्टी, ठीक है ना। अब देखो ये किसमें थी हमारी, किलोमीटर पर आवर में, तो किलोमीटर पर आवर से किलोमीटर पर आवर हमारा कैंसिल हो जाएगा, जिसको मैं कैंसिल करूँगा फिफ्टीन वन जा फिफ्टीन, फिफ्टीन टू जा थर्टी, ठीक है ना। तो ये हमारा कितना निकल के आ गया वन अपॉन में टू, ठीक है ना। अब इसी को आप कैसे लिख सकते हो, वन रेसो टू, ठीक है ना, वन रेसो टू। तो ये हमारा क्या आ गया, ये हमारा आंसर निकल के आ गया। तो I hope आपको क्वेश्चन नंबर फर्स्ट का ए पार्ट समझ आया होगा। अब हम डिस्कस करेंगे इसके बी पार्ट के बारे में, ठीक है ना। तो इसको मैं क्वेश्चन को रब कर देता हूँ, आपने आई थिंक नोट कर लिया होगा। देखो इसको मैं रब करता हूँ, क्वेश्चन रब करके मैं इसका सेकंड बी पार्ट लिखूँगा। बी पार्ट में क्या पूछा हुआ है देखना, ये हमारा क्वेश्चन रब कर दिया मैंने इसको। देखो जी अब इसके बी पार्ट के बारे में देखते हैं। बी पार्ट में हमें पूछा हुआ है fifty metre to ten kilometre, ठीक है ना। बी पार्ट अगर हम लिखता हूँ, लिखते हैं इसका, तो इसका लिखा हुआ है fifty metre, fifty metre to ten kilometre. अच्छा एक चीज़ यहाँ पे ध्यान रखना, कभी भी आप किसी भी क्वांटिटीज़ को कंपेयर करते हैं तो उनकी यूनिट शुड बी इक्वल। तो मैं लिख देता हूँ यूनिट शुड बी क्या होनी चाहिए, यूनिट इक्वल होनी चाहिए, यूनिट यूनिट बी इक्वल, ठीक है ना। यूनिट हमारे क्या ऐसी होनी चाहिए, इक्वल होनी चाहिए। इस चीज़ का आपने ध्यान रखना है, ठीक है ना। कभी भी आप किसी भी क्वांटिटीज़ को कंपेयर करते हैं तो उसकी यूनिट पहले इक्वल कीजिए, उसके बाद आप उसका रेशो निकालिए। तो देखिए यहाँ पे, यहाँ पे 15 मीटर है और हमारा 10 किलोमीटर है। तो देखो या तो आप इसको मीटर में कर लो, ठीक है ना। देखो 10 किलोमीटर को आप मीटर में कन्वर्ट कर लो, या आप क्या करो मीटर को किलोमीटर में कन्वर्ट कर लो। लेकिन अगर मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, मैं किलोमीटर को मीटर में करता हूँ, मेरे लिए बहुत ईजी रहेगा, ठीक है ना, इसको सोल्व करना, ठीक है ना। तो देखो ये तो ऑलरेडी हमारा 50 मीटर है। अगर मैं बात करता हूँ यहाँ पे देखना, क्वेश्चन की बात करता हूँ मैं, यहाँ पे क्या हो जाएगा हमारा, अगर मैं एक किलोमीटर में बात करूँ, एक किलोमीटर में कितने मीटर होते हैं आप सबको पता होगा, वन थाउजेंड मीटर, ठीक है ना। एक किलोमीटर में कितने मीटर होते हैं, वन थाउजेंड मीटर। लेकिन यहाँ पे हमारे पास क्या है, टेन किलोमीटर, क्योंकि हमने इसको कितना, किसमें कन्वर्ट करना है, मीटर में करना है। तो देखो टेन किलोमीटर में कितना हो जाएगा, आपने क्या करना है, वन थाउजेंड को टेन से मल्टीप्लाई कर देना है, वो एक दो तीन, तो हमारे पास कितना आ गया, टेन थाउजेंड मीटर, ठीक है ना, ten thousand metre. I hope आप सबको समझ आया होगा। अब देखो एक तो हमारा फिफ्टी मीटर ऑलरेडी गिवन था, अब इसका हम रेशो आराम से निकाल सकते हैं। अगर रेशो निकालते हैं तो क्या आ जाएगा हमारे पास, रेशो निकालने के लिए रेशो इज इक्वल टू सबसे पहले आएगा फिफ्टी मीटर ना, हमारा फिफ्टी, फिफ्टी मीटर हमारा ऊपर था, ठीक है ना, फिफ्टी मीटर हमारा था ऊपर, और नीचे क्या आ जाएगा, ये जो हमारा टेन किलोमीटर वाला था, तो हमारे पास एक दो तीन चार पाँच जीरो, ठीक है ना।
सॉरी पाँच जीरो नहीं, फोर हमारे पास कितनी आएगी, फोर नंबर ऑफ जीरो जाएगी, ठीक है ना, फोर नंबर ऑफ जीरो जाएगी, ठीक है ना। तो यहाँ पे देखो अगर मैं बात करता हूँ, एक जीरो से एक जीरो कैंसिल हो जाएगी हमारी, ठीक है ना। और हमारे पास कितना, देखो अगर इसको मैं काटता हूँ वन फाइव वन जा फाइव और फाइव टू जा टेन, उसके बाद देन हमारे कितने जीरोज बच गए लास्ट में, थ्री जीरोज, ठीक है ना। तो ये थ्री जीरोज हम यहाँ पे उतार लेंगे, तो वन अपॉन में टू थाउजेंड आ गया। तो इसको हम क्या लिखेंगे, वन अपॉन में टू थाउजेंड, ठीक है ना, वन अपॉन में टू थाउजेंड। तो अगर रेशो में लिखना होगा तो कैसे लिखोगे आप, one ratio two thousand, one ratio two thousand. तो ये आपका क्या आ गया, आंसर निकल के आ गया। आई होप आपको ये भी क्वेश्चन क्लियर होगा। मैं सबसे पहले आपको यही बता देता हूँ, कभी भी किसी भी यूनिट का रेशो निकालना है या कंपेयर करना है तो उसकी यूनिट शुड भी इक्वल होना चाहिए, इस चीज़ का ध्यान रखना। जैसे यहाँ पे फिफ्टी मीटर था और टेन किलोमीटर था, तो चाहे आप इसको किलोमीटर में दोनों यूनिट को सेम कर लो या आप क्या करो मीटर में कर लो। अब मुझे पता था कि यहाँ फिफ्टी मीटर है, अगले को मैं क्या करता हूँ मीटर में कन्वर्ट कर लेता हूँ, इससे क्या होगा हमारा इजीली हमारा कैंसिल करने में दिक्कत नहीं होगी। इस करके हमने क्या करा टेन किलोमीटर को मीटर में कन्वर्ट करके फिर करा है, ठीक है ना। आप या फिफ्टी मीटर था ना, आप मीटर को किलोमीटर में बदल के कर सकते हो, सेम आंसर आएगा। अब मूव करेंगे अपने इसके अगले पार्ट पे। अगला पार्ट हमारा, देखना ध्यान से, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बस थोड़ा माइंड का यूज करना, बस कंपेयर करते समय हमने यूनिट को क्या करना है, यूनिट शुड भी इक्वल रखनी है, इस चीज़ का ध्यान रखना, ठीक है ना। देखो मैं नेक्स्ट क्वेश्चन लिखता हूँ, नेक्स्ट क्वेश्चन इसका सी पार्ट होगा, ठीक है ना। इसका सी पार्ट हम देख लेते हैं। देखो अगर मैं बात करता हूँ सी पार्ट की, ठीक है ना, ध्यान से देखना इसको। सी पार्ट में हमारा क्या है, फिफ्टी, हाँ लिखता हूँ इसका सी पार्ट क्या है, एक मिनट देखो जी, अगर मैं इसके सी पार्ट की बात करता हूँ, सी पार्ट है हमारे पास फिफ्टी पैसे, फिफ्टी पैसे टू रुपीज़ फाइव, ठीक है ना, फिफ्टी पैसे टू रुपीज़ फाइव। अब देखो सेम वही बात आ गई, हमने रेशो निकालना है इनका। तो देखो यहाँ पे फिफ्टी पैसा, यहाँ पे फाइव रुपीज़ है। तो एक काम करो आप रुपी फाइव रुपीज़ को पैसे में कन्वर्ट कर लो, या आप क्या करो पैसे को रुपीज़ में कन्वर्ट कर लो, आप कुछ भी कर सकते हो। तो यहाँ पे लेकिन मैं क्या करूँगा, रुपीज़ को फाइव पैसे में कन्वर्ट करूँगा, इससे क्या होता है हमारा कैंसिल वगैरह करने में दिक्कत नहीं होती है, ठीक है ना। तो देखना मैं आपको सबसे पहले बताता हूँ क्या करना है। देखो आप सबको पता है, देखना अगर मैं बात करता हूँ एक रुपये में कितने पैसे होते हैं, एक रुपये में हंड्रेड पैसे, आप सबको पता है एक रुपये is equal to hundred पैसे, ठीक है ना। एक रुपये में कितने पैसे होते हैं, हंड्रेड पैसे, ओके। अब देखो यहाँ पे लेकिन हमें एक रुपये में नहीं पूछा हुआ, यहाँ पे कितने रुपये में पूछा हुआ है, फाइव रुपीज़ में। तो मैं क्या कहूँगा, फाइव रुपीज़ में कितने पैसे आ जाएंगे, हंड्रेड को आपने क्या करना है फाइव से मल्टीप्लाई कर देना है, तो ये कितना आ जाएगा हमारे पास निकल के फाइव हंड्रेड पैसे। आई होप आपको ये क्लियर हो रहा होगा। तो हमने यूनिट को बराबर करने के लिए ऐसा किया है, ठीक है ना। अब देखो यहाँ पे क्या बात आती है, यहाँ पे हमें निकालना है रेशो। अगर हमें रेशो निकालना है तो आप क्या करोगे, रेशो निकालने के लिए क्या करोगे आप, रेशो इज इक्वल टू जो हमारा था फिफ्टी पैसे, ठीक है ना, फिफ्टी पैसे को आप ऊपर रखोगे, रेशो में हमेशा रखना, जो हमारी पहली यूनिट होती है गिवन उसको ऊपर रखते हैं, ठीक है ना, न्यूमिरेटर में रखते हैं। तो देखो फिफ्टी पैसे अपॉन में क्या आ गया हमारा ये फाइव हंड्रेड पैसे, ठीक है ना, फाइव हंड्रेड पैसे। ओके, अब देखो पैसे से पैसे कैंसिल हो जाएगा, एक जीरो से एक जीरो कैंसिल होगी, फाइव वन जा फाइव हो गया, और फाइव टेन जा कितना होता है फिफ्टी, तो वन अपॉन में टू आ गया निकल के, सॉरी वन अपॉन में टू नहीं, वन अपॉन में टेन आ गया। ये आपको क्लियर हो रहा होगा। तो इसको अब रेशो में लिखना है, तो देखो न्यूमिनेटर वाला सेम लिख दो, आगे रेशो लगा दो और ये लिख दो टेन।